आनी की शुरवात होती है शिन और प्यो नाम की दो अनात बच्चों से जिन्हें अंकल वू नाम की एक आदमी ने खरीद कर अपना गुलाम बना लिया था। उनकी जंदगी काफी मुश्किलों से भरी थी लेकिन वो फिर भी एक दूसरे का बहुत कयाल रखते। साथ ही वो द रोज के अभ्यास से वो अब काफी अच्छे योधा बन चुके थे। एक दिन जब वो लड़ रहे थे तो चैंग नाम के एक जनरल ने उन्हें देखा और वो प्यो की दलवार बाजी से बहुत प्रभावित हुआ। फिर अगली सुभा वो अंकल वू के घर आया और उसे ब आखरी बार तलवार बाजी की और उन दोनों ने वादा किया कि वो दोनों अपने सपनों को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करते रहेंगे। उस राज शिन ने ठान लिया कि वो भी कड़ी मेहनत करके प्यों के बराबर पहुँचेगा ताकि वो भी एक महान जनरल बनने क अपने सपने को पूरा कर सके आने वाले दिनों में शिन ने जंगलों में लगादार मेनत करके अपनी तलवार बाजी में सुधार किया आखिरकार उसकी मेनत रंग लाई क्योंकि अब वो अपनी तलवार से बड़े से बड़े पेड़ को भी आसानी से काट देता कुछ दिन बाद जब वो अपनी जोपणी में अराम कर रहा था तो अचानक किसी ने जोर से उसका दर्वाजा खट-कटाया शिन ने दोड़ कर देखा कि सामने प्यो खड़ा था वो बेहत जखमी हालत में जैसे तैसे उसके पास पहुँचा था मरते मरते फ्यो ने कहा कि उनके राजज़ पर हमला हुआ है राजा के छोटे भाई राज़कुमार सेख्यों ने राज़ा को मरवाने के लिए अपने जासूष भेजे थे इसी बीच शाही मंत्रियों ने प्यो को राजा का भेज बना कर गदी पर बैठा दिया और दुश्मन राजा की जगा उस पर हमला करकर भाग गए मरने से पहले प्यो ने शिन को एक नक्षा दिया जिसमें गाउं का पता था प्यों ने शिन को इस गाउं में जाकर शाही फौज से मिलने को कहा क्योंकि वो शिन को एक महान युद्धा बना सकते हैं उस राज शिन बहुत तेज दोड़ा और प्यों के बताए गाउं के रास्ते पर चल पड़ा रास्ते में कुछ गुंडों ने उसे घेर लिया लेकिन शिन ने डट कर उनका सामना किया अपनी सालों की कड़ी मैनत से वो इतना ताकतवर हो गया था कि उसने चुटकियों में सब कुछ धूल चटा दी इसके बाद वो जल्द ही गाउं में पहुँच गया जहां उसे एक जोपड़ी दिखाई दी जिसमें किन नाम का राजा बैठा था जो नजाने क्यूं अपना महल छोड़ कर भाग आया था तब किन ने शिन को बताया कि जनरल चैंग जान बूच कर प्यो को वहां लाए थे क्योंकि प्यो की शकल राजा किन से हूब भू मिलती थी वो जानता था कि किन का छोटा भाई राजकुमार सेक्यों किन को मारना चाता है इसलिए चैंग ने किन की जगा प्यो को बिठा कर उसकी बली दे दी उधर कुछ फौजी अंकल वू के घर पहुचे जहां उन्हें प्यो की लाश मिली जनरल चोर राजकुमार सेक्यों का वफादार था और जब उसने प्यो की लाश देखी तो उसे ऐसास हुआ कि उन्होंने जिसे मार डाला वो राजा किन नहीं बलकि कोई और था इधर शिन समझ गया था कि शाही फौज ने किन की जान बचाने के लिए प्यो की कुरबानी दे दी इससे उसे किन पर बहुत गुस्सा आया और तभी राजकुमार सेक्यों के आदमी ने जोपरी पर हमला कर दिया उसने शिन को उक्सा कर किन को मारने को कहा क्योंकि प्यो की मौत उसी की वज़े से हुई थी तब किन ने उसे समझाया कि प्यों ने सोचते समझते हुए पूरे राज्य को बचाने के लिए अपना बलिदान दिया है किन का जिंदा रहना जरूरी था क्योंकि अगर राजकुमार सेक्यों गद्धी पर बैट गया तो पूरे राज्य को बरबाद करके रख देगा अब किन ने शिन को फौज में शामिल होकर सेक्यों का मुकाबला करने को कहा ताकि उनके देश की रक्षा हो सके और प्यों का बलिदान योहीं बरबाद न जाए वहीं राजकुमार सेक्यों को जब खबर मिली किन जिन्दा है तो वो गुस्ते से बढ़क उठा अब उसने और जासूसों को भेज कर किन को मारने का हुक्म दिया अगले दिन जब शिन और किन जंगल से जा रही थे तो अचानक एक हत्यारे ने उस पर जहरीली सूई से हमला कर दिया शिन ने तुरंत उसका मुकाबला किया और अपनी तलवार से उसका सर धड़ से अलग कर दिया लेकिन उसके मरते ही शिन खुद भी बेहोश हो गया क्योंकि उसके शरीर में जहर फैल गया था खुश किसमती से राजा किन ने उसे उठाया और अपने तंबू में ले आया फिर उसने शिन को दबाई दे कर कई दिन तक उसकी देख भाल की एक दिन जब शिन की आँख खुली तो अचानक तंबू में कई फौजी आगुसे ये फौजी जनरल चैंग के थे जो राजा किन का वफादार था अब जनरल चैंग ने राजा किन को अपने भाई से अपना राज्य वापस लेने की रननीती समझाई हलांकि सेक्यो किन को मारने में असफल रहा लेकिन फिर भी उसने खुद को नया राजा घोशित कर दिया था वहीं राजा किन चिंता में था क्योंकि उसकी फौज से क्योगी फौज के मुकाबले काफी कम थी तब एक जनरल ने उसे कुछ पहाड़ी कभीलों से मदद मांगने की सला दी राजा किन राजी हो गया और अपनी फौज को लेकर पहाड़ों की तरफ निकल पड़ा काफी खतरनाक रास्ता पार करने के बाद राजा किन और उसकी फौज पहाड़ी कभीले की सरहत तका पहुंची लेकिन उन्होंने राजा का स्वागत करने की बजाए उन पर हमला बोल कर राजा को बंदी बना लिया आज में जब वो उस कभीले के राजा के सामने पहुंचे तो किन ने बताया कि वो यहां मदद मांगने आया है वो चाहता था कि राजकुमार सेक्यों से राज जब वापस हासिल करने में पहाड़ी फौज उसकी मदद करे लेकिन पहाड़ी कभीले के सरदार ने साफ इंकार कर दिया क्योंकि पहले भी कई राजाओं ने उनके भोलेपन का फाइदा उठा कर उन्हें मार डाला था लेकिन किन इतनी जल्दी हार मानने वाला नहीं था इसलिए उसने अपने पूरवजों की तरफ से सबसे दिल से माफी मांगी और आखिरकार उसकी सचाई देखकर कभीले के सरदार ने उसे माफ कर दिया फिर उसने अपने फौजीयों को किन की फौज के साथ मिलकर राजमहल पर हमला करने का हुक्म दिया इसके बाद किन ने सेक्यों की फौज को चारों और से घेर कर वार करने का प्लान बनाया शेन और जनरल चैंग फौज के सेना पती होंगे और किन भेज बदल कर पहाड़ी फौज में शामिल होगा और इसी तरहां सब लोग आसानी से सेक्यों के राज्य में घुस गए मौका पाते ही उन्होंने दर्वाजे पर खड़े सैने को पर हमला बोल दिया इसके बाद किन ने शिन को अपनी फाज लेकर खूफिया रास्ते की ओर जाने को कहा और इधर वो पहाड़ी राजा के साथ सेक्यों की फाज का मुकाबला करने लगा जल्द ही पहाड़ी फाज और सेक्यों की फाज में घमासान युद्ध चिड़ गया पहाड़ी फाजीयों की फुर्ती और कबिलियत की मदद से राजा किन ने बड़ी आसानी से सेक्यों की काफी सारी फौज को मा डाला उधर शिन और उसकी फौज को खूफिया रास्ते में घुसने के लिए एक वैश्टी राक्षस का सामना करना पड़ा हलांकि राक्षस से लड़ना उनके लिए बेहत मुश्किल था लेकिन अंत में शिन ने अपनी तलवार के जोरदार वार से राक्षस का खात्मा कर दिया इसके बाद शिन और उसके फौज ही खूफिया रास्ता पार करके राजमहल के शाही दरबार में पहुँच गए मगर सेक्यू तो आराम से अपनी गद्दी पर आराम फर्मा रहा था फिर उसने अपनी फौज के सबसे ताकतवर जनरल चो को भुलाया जनरल चो ने शिन को मुकाबले के लिए ललका रा और शिन ने भी बिना किसी जजग के उसकी स्चुनौती को स्विकार किया जल्द ही मुकाबला शुरू हुआ और दोनों में कांटे की टकर होने लगी क्योंकि वो दोनों ही कमाल के तलवार बास थे लेकिन शिन के जजबे और जोश के सामने जनरल चो भी फीका पड़ गया और आखिरकार शिन ने उसे बुरी तरह मात दी इसी तरह शिन ने प्यो की मौत का बदला लिया जनरल चो की लाश अपनी आखों के सामने देख कर प्रिंस सेक्यू डर के मारे महल से भाग निकला लेकिन दर्वाजे पर किन और उसकी फौज पहले से सेक्यू का इंतजार कर रही थी किन ने तुरंट सेक्यू पर हमला करके एक ही जटके में उसका काम तबाम कर दिया बर कुछी पलों में जनरल आउकी वहाँ पहुचा जो पास के राज्ये का सबसे तागतवर जनरल था आउकी ने किन से पूछा कि उसने सेक्यू पर हमला क्यों किया तो किन ने जवाब दिया कि उसे राजा बनने का कोई शौंक नहीं है लेकिन उसका भाई सिर्फ अपने भले के बारे में सोचता है अगर सेक्यू गदी पर रहता तो राज्ये के लोगों का जीना मुश्किल हो जाता अब किन चाहता था कि जापान के सारे राज्ये एक साथ मिलकर शांती से रहें ताकि पूरा देश आगे बढ़ सके उसकी ये बात सुनकर जनरल आउकी ने उसका इस अपना पूरा करने में उसकी मदद करने का वादा किया लेकिन अब भी एक जनरल सीक्यू का वफादार था और वो किन की जीत बरदाश नहीं कर पाया इसलिए उसने अपनी फौज के साथ किन और आउकी पर हमला कर दिया मगर जनरल आउकी ने पूरे आत्म विश्वास के साथ एक ही वार से सभी फौजीयों को मौत के घाट उतार दिया यह देखकर वो दूसरा जनरल और भड़क उठा और अब उसने खुद किन पर वार कर दिया लेकिन एन वक्त पर शिन ने बीच में आकर किन की जान बचाई और उस जनरल को माड डाला शिन की बहादुरी से जनरल आउकी भी बहुत प्रभावित हुआ और उसने कहा कि शिन आगे चल कर इस देश का सबसे महान जनरल बनेगा इसके बाद आउकी वहाँ से जाने लगा तो शिन ने उसे अपना नाम बताया और कहा कि मुझे हमेशा याद रखना आखिरकार राजकुमार सेक्या और उसकी सेना को हरा कर राजा किन जीच चुका था इसलिए शाही सेना और पहाडी फौज खुशी से नाचने गाने लगी जाने से पहले पहाडी कबीले के सरदार ने शिन के जजबे से खुश होकर उसे अपनी पुष्टैनी तलवार तोफे में दी अब जनरल आउकी की भविश्यवानी और पहाडी राजा की तलवार पाकर शिन एक महान जनरल बनने के अपने सपने की और एक अदम और आगे बढ़ गया शिन की जिन्दगी से यही सीख मिलती है कि एक गुलाम होकर भी तुम बड़े से बड़ा मुकाम हासिल कर सकते हो